सोशल मीडिया पे हर किस्म का crypto guru, alpha trader, signal caller 50, 60, 70, 100 x के नारे तो मारता है, मगर इनमें से कितने क्लेम्स एक्चुअली सच हैं और कितने कॉइन्स एक्चुअली इस हद तक जाते हैं, ये चीज टेस्ट करने के लिए मैंने मून और डस्ट के नाम से एक नई सीरीज शुरू करने का फैसला किया है, जहां ऐसे हर कॉइन जिसके ऊपर बड़े-बड़े क्लेम्स चल रहे हैं उसके अंदर मैं पब्लिकली अपना पैसा डालूंगा और फिर हम देखेंगे कि क्या वाकई मैं अपना पैसा 40, 50, 60, 70, 100 एक्स कर सकता हूं या मेरा पैसा डूब कर जीरो होता है। आज के एपिसोड में जिस कॉइन के अंदर मैं अपने पैसे पब्लिकली लगाने जा रहा हूं उसका नाम है एंडी ऑन बेस। और इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि इस कॉइन के ऊपर लोगों के क्लेम्स क्या हैं, जल्दी से कुछ बेसिक्स देख लेते हैं। एंडी बेस चेन का प्रोजेक्ट है जो तकरीबन डेढ़ महीने पहले बेस चेन की हाइप के दौरान लॉन्च हुआ। इसका current market cap 13 million dollars है और इसका all time market cap 30 million dollars है। अब एंडी की कम्युनिटी काफी सॉलिड तो है, मगर मार्केट के डंप होने की वजह से एंडी इस वक्त अपने ऑल टाइम हाई से 50% लो के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो जिसने भी ऊपर पैसे लगाए थे वो इस वक्त सर्फ खाने के लिए तैयार है। अब यहाँ पे आप लोगों के लिए एंडी की बैक स्टोरी जानना बहुत बहुत जरूरी है। भाई मैट फ्यूरी नामी एक बहुत ही मशहूर कॉमिक आर्टिस्ट है जिसने पेपे द फ्रॉग के कैरेक्टर को बनाया। जी हाँ, ये वही पेपे है जिसका कॉइन बिलियंस ऑफ डॉलर के मार्केट कैप पर बैठा हुआ है। इसकी कॉमिक सीरीज का नाम था बैड बॉयज क्लब और इसमें पेपे के अलावा तीन और कैरेक्टर्स थे, ब्रेट, वुल्फ और एंडी। अब इन चारों कैरेक्टर्स के ऊपर crypto के अंदर एक एक कॉइन बन चुका है और I am pretty sure कि आपको इनमें से किसी ना किसी कॉइन का जरूर पता होगा। Pepe the frog billions of dollar के मार्केट कैप के ऊपर एथेरियम के ऊपर है। ब्रेट नामी कॉइन बेस के ऊपर 300 मिलियन डॉलर का मार्केट कैप क्रॉस कर चुका है। वुल्फ नामी कॉइन एवैक्स चेन के ऊपर ऑलमोस्ट 50 मिलियन डॉलर के मार्केट कैप पर है और फिर बचता है एंडी। अब चूंकि मैट फ्यूरी के कैरेक्टर्स मीम कॉइन्स की दुनिया में बहुत मशहूर हैं, तो लोगों की थ्योरी ये है कि जिस तरह बाकी तीन कैरेक्टर्स के कॉइन्स भी फटे, उसी तरीके से बुल मार्केट में एंडी भी बहुत बड़ा कॉइन होगा। कुछ दिनों पहले मैंने crypto के सर्कल्स के अंदर देखा कि काफी सारे लोग एंडी की बहुत तारीफें कर रहे हैं और एक भाई ने तो ये भी क्लेम किया अपने यूट्यूब पर कि एंडी बुल मार्केट में 70x देगा, 70 गुना प्रॉफिट मेरा कद्दू। मगर ऑब्वियसली ऐसे क्लेम्स के ऊपर आवाम फोमो भी बहुत करती है, अपना पैसा भी डालना चाहती है और अगर पैसा नहीं भी डाले तो ये सोचती जरूर है कि यार काश इसमें पैसे डाल दें, जब ये फटेगा तो हम रातों रात अमीर हो जाएंगे। तो भैया इसी सोच की वजह से हम यहां से शुरू कर रहे हैं मून और डस्ट चैलेंज। इस पॉइंट पर यानी कि 13 मिलियन डॉलर के मार्केट कैप पर मैंने पर्सनली अपने डॉलर एंडी के अंदर डाल दिए हैं और मैं कोई 70, 80, 100 एक्स बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, मुनासिब सी मांग है। अगर ये कॉइन मुझे 50 टू 20 एक्स भी कर देता है, यानी कि एंडी का मार्केट कैप 13 मिलियन डॉलर से 200 या 260 मिलियन डॉलर तक चला जाता है, तो मेरे 2000 डॉलर भैया ऑलमोस्ट 40,000 डॉलर बन जाएंगे, यानी कि एक करोड़ बीस लाख पाकिस्तानी रुपए। अब बोलने में और सुनने में तो ये बड़ा एक्साइटिंग लग रहा है, मगर एक मिनट, इस पब्लिक एक्सपेरिमेंट से आप सबको पता चलेगा कि ऐसे सारे क्लेम्स कितने पानी में होते हैं और क्या मेरे पैसे वाकई में यहां तक जाएंगे या ये डूब कर जीरो हो जाएंगे और मेरे हाथ में कुछ भी नहीं बचेगा। तो भैया मैंने पर्सनली 2000 डॉलर तो डाल दिए हैं और इसको हम पब्लिकली ट्रैक करेंगे, मगर अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपके अंदर खलबली मच रही है कि भैया मैं भी जल्दी से अपने पैसे डाल देता हूं क्योंकि ये लौंडा सिग्नल दे रहा है, तो इस बात को गौर से सुन लेना। मून और डस्ट चैलेंज का मतलब है कि मून यानी कि छक्का या डस्ट यानी कि खाक यानी कि जीरो सिफर ठेंगा पोंका। ये चैलेंज मैं पब्लिकली इसलिए ले रहा हूं बिकॉज नंबर वन, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह इतने पैसे हैं कि अगर ये डूबता भी है तो मैं ये लॉस बर्दाश्त कर सकता हूं, और टू, मैं आवाम को ये दिखाना चाहता हूं कि भैया आप अपने पैसे लगाए बगैर इन बड़े-बड़े क्लेम्स को एक बार पब्लिकली देख लें और इनका प्रैक्टिकल देख लें कि ये बड़े-बड़े क्लेम्स जो क्रिप्टो गुरुज करते हैं वो वाकई में सच भी होते हैं या नहीं। ये वीडियो हरगिज इसलिए नहीं है कि आप अंधाधुन आंख बंद करके इस कॉइन में पैसे डाल दें जिस तरीके से मैं डाल रहा हूं। This is purely for public entertainment and it's a financial experiment. और मैं आगे की वीडियोज में भी इस चैलेंज के अंडर इस तरीके के कॉइन्स जिन पर बड़े-बड़े क्लेम्स हैं उनमें पैसे डालूंगा और फिर हम छह सात आठ महीने के अंदर देखेंगे कि वो क्लेम्स वाकई में सच होते हैं या सब कुछ डूबकर जीरो हो जाता है। अब इस सब को सुनने के बावजूद भी आप इन कॉइन्स में अगर अपने पैसे डालते हैं और वो अगर डूब जाते हैं तो मेरे भाई आप दुनिया के सबसे बड़े चूती हैं और आपके इस चूतियापे की हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी आपकी है। मुझे आपने अपने पैसे लुटवा कर डीएम किया और अपने रोने किए तो ये पूरा हाथ सर जिस्म सब अंदर जाएगा। That being said, this should be fun. दुआओं का मुंतजिर मून और डस्ट चैलेंज यहां से शुरू होता है। God speed to my portfolio. अल्लाह हाफिज।